जय माँ ललितांबिका, जय गुरुदेव। हम लोग ललिता त्रिशति के मंत्रों का अर्थ समझ रहे हैं। अब तक मैंने श्लोक नंबर थर्टी एट, अड़तीस तक कह दिया है और उसमें भी ल अक्षर पे हमने पिछली बार रोका था। आज हम लोग फिर से ह्रीमकार, इस पूरे पंचदशाक्षरी में ह्रीमकार तीन बार आया है, तो हम लोग फिर से उस ह्रीमकार अर्थ को सुनेंगे और फिर से एक बार और आएगा ह्रीमकार अंत में। तो ह्रींकार ये जो मंत्र है, जो देवी का लज्जा बीज या माया बीज, ये मंत्र जो देवी को बहुत प्यारा है, इसको भाई कई बार यहाँ पर आया तो उसके बड़े सुंदर सुंदर अर्थ निकले हैं। आज देखते हैं और भी बहुत सुंदर अर्थ इसके अंदर आए हुए हैं, तो आज वो सुनते हैं श्लोक नंबर थर्टी एट से। पहले माँ को याद कर लें। सिंदूरारुण विग्रहां त्रिनयनां माणिक्यमौलिस्फुरत् तारानायकशेखरां स्मितमुखीम् आपीनवक्षोरुहां पाणिभ्यामलिपूर्णरत्नचषकं रक्तोत्पलं बिभ्रतीं सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणां ध्यायेत् पराम् अंबिकाम्। श्लोक नंबर अड़तीस। लब्धमाना लब्धरसा लब्धसंपत् समुन्नतिः ह्रींकारिणी ह्रींकाराद्या ह्रींमद्या ह्रीं शिखामणिः। इसका जो पहले लाइन का अर्थ तो हमने पहले वीडियो में समझा दिया था, फिर भी लब्धमाना लब्ध रसा का अर्थ होता है सारा मान इन्हीं को मिलता है और सब कुछ का रस प्राप्त ये करती हैं। इससे एक और अर्थ है कि हम जो भक्ति देते हैं उस भक्त भक्त के उस प्रेम रस का जो आस्वादन करती हैं वो हो गई लब्ध रसा। और लब्ध संपत्त समुन्नति कि इनको देखने मात्र से इनको क्या किसी चीज़ की कुछ कमी नहीं है, लेकिन इनको देखने मात्र से, इनके श्रवण स्मरण मात्र से लब्ध संपत्त समुन्नति, जो उन्नति आप सोचते हो वो सब प्राप्त हो सकती है। दैवी संपत्ति और जो संसारी जगत की जो संपत्ति है वो भी सब कुछ प्राप्त हो सकती है। अब हम लोग चलते हैं ह्रीम मंत्र, इसके जो और भी अर्थ आए हैं उसको। तो पहले शुरू हो जाता है ह्रींकारिणी नमः, यानी कि जो माया बीज है, साक्षात ह्रीम मंत्र यानी साक्षात माँ ही है। चाहे उनका नाम आप भुवनेश्वरी लो, चाहे ललिता त्रिपुर सुंदरी लो, चाहे त्रिपुरा कहो, चाहे कुछ भी कहो, ये ह्रीम मंत्र हर देवी के मंत्र में आएगा और ये प्रणव मंत्र है। तो इसलिए वो जो प्रणव स्वरूपा माया बीज स्वरूपा ह्रीम मंत्र जो है वो साक्षात माँ ही है। ऐसी माँ को नमस्कार है। ह्रीमकार आद्याय नमः, कि ह्रींकार मंत्र से ही आद्य, आद्या काली हम कहते हैं ना, आद्या काली, तो आदि माँ जो ये सृष्टि बनने के पहले जो जो माँ है आद्या, तो उन आद्या को नमस्कार है। उनका क्या मंत्र है? उनका मंत्र है ह्रीम, ह्रीम काराद्याय नमः। फिर ह्रीम मध्या, ये जो जो सृष्टि बन गई, फिर उसके बाद भी माँ ही है, तो माँ तो हमेशा रहने वाली है, आदि से मध्य में और इसके बाद भी, तो मध्य में भी रहने वाली जो है वो भी माँ है, पालन पालन कर्त्री। और उसका भी मंत्र क्या है? ह्रीम। तो इसी ह्रीम मंत्र से माँ प्रकट होती हैं, आदि स्वरूपिणी, और फिर अभी मध्य में भी, और मंत्र क्या? ह्रीम। और ह्रीम शिखामणि कि माँ जो है इस मंत्र ह्रीम की शिखामणि है, तो यानी कि क्राउन, मुकुट है। ह्रीम जो है ये माँ का ये शिखामणि है, या माँ ही सबकी शिखामणि है, इस प्रकार से ह्रीम शिखामणि। अब हम लोग थर्टी नाइन करते हैं। ह्रींकार कुडाग्नि कुंडाग्नि शिखा, ह्रींकार शशि चंद्रिका, ह्रींकार भास्कर रुचि, ह्रींकारा अम्बोद चंचला। अब कह रहे ह्रींकार मंत्र की, पहले जो अर्थ था ह्रींकार मंत्र की वो शिखामणि है। फिर कहते हैं अभी ह्रींकार कुंडा कुंडाग्नि कि ह्रींकार मंत्र का एक कुंड है, उस कुंड में से अग्नि निकली और उस अग्नि की देवी कौन है? माँ। कहने का अर्थ है, आपने पहले की वीडियो अगर सुन रहे हैं, अगर आप पूरी सीरीज़ में वीडियो सुने होंगे तो पहले भी मैंने ह्रीमकार का जो पहला वीडियो बनाया था उसके अंदर बहुत अर्थ दिए गए, और एक बात बताई कि इसके अंदर आकाश तत्व है, इसके अंदर अग्नि तत्व है और इसके अंदर शक्ति तत्व है इस ह्रीम मंत्र में। तो जब हम ध्यान करते हैं तो अग्नि तत्व आपके नाभि चक्र में तपस्या से वो अग्नि तत्व जलता आगे बढ़ता है और बढ़ते बढ़ते आपके पूरी चेतना को आकाश तत्व यानी मन के वहाँ लेकर के जाता है। तो कुंडाग्नि का अर्थ है कि हमारा शरीर ही, वो तपस्वी का, योगी का शरीर ही एक कुंड होता है। उस कुंड में वो अपनी तपस्या करता है और उसमें वो अग्नि बढ़ती जाती है उस तपस्या से, और उस तपस्या प्राणायाम करते हैं, इंद्रियों को दमन करते हैं, मन को रोकते हैं और रोक करके इस मंत्र का, ह्रीम मंत्र का जाप करते हैं। इससे आ, वो शक्ति प्रकट होने लगती है। तो वो जो शरीर रूपी कुंड में जो तपस्या की अग्नि प्रकट होती है वो मंत्र है ह्रीम। तो ह्रीम ही कुंड, ह्रीमकार, ह्रीमकार ही कुंड है, उसके अंदर से जो अग्नि है वो भी ह्रीमकार ही है, और वो कुंड अग्नि जो है ह्रीमकार कुंडग्नि, वो ये माँ है, उनको नमस्कार है। तो ह्रींकार कुंडाग्नि शिखाए नमः। माँ जो है वो शिखा के जैसे है, अग्नि की शिखा के जैसे है, जो इस शरीर रूपी कुंड में से निकल रहा है। और कौन से मंत्र से? ह्रीम।
ह्रींकार शशि चंद्रिका, मैंने अभी सिखाया, अग्नि तत्व हुआ और शशि चंद्रिका, शशि यानी चंद्रमा, तो चंद्रमा जो है, चंद्रमा की चंद्रिका, उसकी रोशनी वो है ह्रीमकार। तो ह्रीमकार वो चंद्रिका है किसकी? चंद्रमा की। एक अर्थ तो ये हो गया सीधा सीधा। दूसरा अर्थ ये होता है चंद्रमा कहाँ है? यहाँ, मैंने कहा, और अग्नि तत्व है आपके नाभि में। तो आपकी पूरी चेतना उठते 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 यहाँ पर आ जाती है, और यहाँ पर जब आ जाती है, माँ के दर्शन होते हैं, तो कहते हैं वो चंद्रिका, वो रोशनी, कैसी रोशनी होती है, हजारों चंद्रमा एक साथ इकट्ठे हो जाए और ठंडक दे, ऐसी रोशनी। तो अग्नि से चलती है, अग्नि से चल करके यहाँ पर चंद्रमा, चंद्रमा की रोशनी, तो कहते हैं ह्रींकार शशि चंद्रिका। ये मंत्र जो है ना ह्रींकार, ये माँ का स्वरूप है। एक अर्थ ये कि चंद्रमा को रोशनी कहाँ से मिली? माँ से मिली। उसका मंत्र क्या है? ह्रीम। और जब तपस्वी साधना करता है और जब उसको ध्यान यहाँ पहुँच जाता है तो उसमें जो चंद्रिका जो रोशनी दिखाई देती है तपस्वियों को, ब्रह्म ज्योति जो दिखाई देती है, उसकी चंद्रिका कहाँ से? ह्रीम। और अब कहते हैं ह्रींकार भास्कर रुचि ही, भास्कर यानी सूर्य, सूर्य की रोशनी कहाँ से मिलती है? ह्रीम। और हमारे अंदर कहाँ पर है सूर्य? कहते हैं हमारे अंदर, अरे हृदय के अंदर सूर्य, हृदय के अंदर सूर्य, हृदय चक्र में। तो वहाँ पर जब वो, जब ये तपस्या की अग्नि चढ़ती चढ़ती जाती, जाती है तो हृदय चक्र जब, जब खुलता है तो उसके अंदर सूर्य की तरह रोशनी होती है। तो वो जो सूर्य की रोशनी है ना, हृदय चक्र की रोशनी, जहाँ दर्शन होता है आत्मा परमात्मा का मिलन को हो या माँ का दर्शन हो या भगवान के दर्शन हो, कहते हैं भास्कर और रुचि, वो कहाँ से आया? ह्रीम मंत्र। ह्रीम ऐसे जपो, ऐसे जपो, ऐसे जपो कि तुम्हारे रोम रोम में वो ह्रीम चले। ह्रीम प्रणव है। 36 लाख जपते हैं कहते हैं, लेकिन 36 लाख क्या, करोड़ों करो, करोड़ों करो, और उस ह्रीम मंत्र के उस नाद में खो जाओ, ऐसे खो जाओ, अब तुम कुछ हो नहीं, बस जो ऐसे खो गया, जिसका जो निर्मल चित्त हो गया, जो डूबना जान गया, ह्रीमकार ये नाद है, ह्रीमकार प्रणव है। तो जो इस नाद को समझ गया और नाद में डूब गया, उसको ये सब दिखाई देने लग गया। तो ह्रींकार भास्कर रुचि ही और ह्रींकार अम्बोध चंचला, कि इस हृदय के अंदर कमल खिला, और वो कमल किसका? वो री, री से हृदय, और उस हृदय के अंदर एक कमल खिला और उस कमल के अंदर माँ खेल रही है, हृदय रूपी कमल के अंदर, भक्त के हृदय रूपी कमल में माँ खेल रही है। तो ह्रींकार, ह्रींकार अम्बोध चंचला, जो इस प्रकार से चंचल हो रही है, एक अर्थ तो ये आया, ठीक है ना। दूसरा अर्थ आता है कि बिजली है ना, बिजली जो चमकती है बादल जब बारिश गिरती है तो, तो जो बिजली जो चमकती है वो रीमकार के स्वरूप में। और एक अर्थ ये आता है कि जब साधक को कुंडलिनी का एक्सपीरियंस होता है कभी, तो कुंडलिनी जो है ना बिजली की तरह होती है, एकदम पतली सी बिजली की तरह। तो ह्रींकार अम्बोध चंचलाय नमः, इतनी चंचल तरीके से उठेगी, इतनी चंचल तरीके से उतरेगी। वो कौन है? वो माँ है। ह्रींकार की सिद्धि होने वाले को ये सब धीरे धीरे अपने आप होने लगता है, इसलिए ऐसी माँ को नमस्कार है। और ह्रींकार कुंदांकुराय नम, कुंदाकुरा कुरिकाय नमः, कहते हैं कि ह्रींकार नाम का एक कुंद है, एक जड़ है, एक बीज है, और उसमें से जो अंकुर निकला, तो ह्रीं, ह्रीम मंत्र है। ह्रीम मंत्र में से जो भक्ति का बीज, जो प्रेम का बीज, जो प्रेम लता का अंकुरण हुआ, वो है ह्रीमकार कुंदा कुंद ह्रीमकारा कुंद कुरिकाय नमः। और उसके बाद आ गया, अभी हम लोग चालीसवां श्लोक पढ़ रहे हैं। ह्रींकार कुंदाकुर ह्रींकार कंदांकुरिका ह्रींकार एक परायणा ह्रींकार दीर्घिका हंसी ह्रींकारोद्यान केकिनी। कि ये तो अभी मैंने समझाया, फिर भी समझा देती हूँ। ह्रींकार नाम की का एक कुंद है, कुंद यानी रूट, जड़, और उसके अंदर से एक स्प्राउट निकला, एक अंकुर निकला, तो वो जो है वो ह्रींकार कुंदांकुरिका। जब भक्त, जब भक्त प्यार से रींग रीम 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 जो, जो आपको गुरुजी से मिला हो उस मंत्र का जब जाप करते हैं, खूब जाप करते हैं, जैसे मैंने कहा बीज मंत्र का जाप करते जाओ, करते जाओ, करते जाओ, इतना करो, इतना करो, इतना करो कि खो जाओ, कुछ याद ना रहे, केवल वो मंत्र बस चले। कहते हैं जब चित्त निर्मल होगा ना तो उसके अंदर से प्रेम रूपी लता, प्रेम लता, भक्ति लता वो अंकुरित होती है और फिर वो बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है, और फिर उस अंकुरित लता में से फल निकलते हैं, अलग अलग फल। क्या फल? धर्म अर्थ काम मोक्ष, वो तो छोटे ही हैं। प्रेम <laughs> प्रेम रूपी लता का, भक्ति, भक्ति लता का फल प्रेम है बस। तो वो प्रेम इतना रसाल होता है, रसमय प्रेम भरा फल जो निकलता है वही कुंद है, ठीक है। और अब दूसरा नाम है ह्रींकार एक परायणा। माँ को बस केवल एक ही नाम अच्छा लगता है, ह्रीम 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 ह्रीम। कोई ह्रींकार करता हो तो माँ बड़ी खुश हो जाती है। और ह्रींकार दीर्घी की हंस, हंसये नमः, कि ह्रींकार नाम का एक सरोवर है और उसकी ये हंसनी है। कहने का अर्थ है भक्त का जो मन है वो इतना सुंदर हो जाता है, मानस सरोवर, मान सरोवर। तो ये जो मंत्र है, ये जो मन है एकदम पवित्र, इसमें कोई संसार रूपी कोई थॉट नहीं, कोई विचार नहीं, कोई गंदगी नहीं, कोई काम क्रोध लोभ मोह मत्सर सब कचरे निकल चुके। जिसका मन ऐसे मान सरोवर की तरह एकदम पवित्र है, उसके मान सरोवर रूपी मन में माँ हंसनी बन करके खूब खेलती हैं, लेकिन वो मानसरोवर रूपी मन बनता किससे? कहते हैं वो वो जो मानसरोवर है ना, केवल रीम रूपी मंत्र का मानसरोवर है। तो रीम रूपी मंत्र के इस मानसरोवर में हंसनी बन करके जो माता केलियां कर रही हैं, ऐसी हंसनी को ओ हंसिनी <laughs> ऐसी हंसनी को हम नमस्कार करते हैं। और फिर ह्रींकार उद्यान केकिनी, कि एक ह्रींकार नाम का एक उद्यान है और उसके अंदर की मयूरी नृत्य कर रही है। कौन है? माँ है। कहने का अर्थ है जो भक्त है जिसका चित्त एकदम उद्यान की तरह है, उस उद्यान में वो भक्त ने खूब प्रेम रूपी फल लगाए हुए हैं। समर्पण रूपी फल है, प्रेम रूपी फल है, कीर्तन रूपी फल है, भजन रूपी फल है, फूल है, जिसका मन एकदम सुमन हो गया है। ऐसा जो भक्त है जिसका जिसका पूरा शरीर ही, तन मन सब कुछ एकदम उद्यान की तरह बन गया है, रींकार रूपी उद्यान, इतना रीम जापा है कि रीमकार रूपी उद्यान, तो उसके अंदर माँ है ना ऐसे मोरनी बन करके नृत्य करती हैं, केकिनी। अब चालीसवां हो गया, इकतालीसवां रींकारा अरण्य हरिणी, रींकारा वालवल्लरी, रींकारा पंजर सुखी, रींकारांगण दीपिका। बहुत सुंदर सुंदर नाम है बाबा। रींकारा अरण्य हरिणी, एक अरण्य है, एक जंगल है रिंकार रूपी, उसके अंदर की हरिणी। हमारा ये शरीर है, हमारा मन तो जंगल जैसे है ना। तो इस शरीर के जंगल के अंदर जो हिरण रूप में घूम रही है, ऐसी हमारी माँ, इनको नमस्कार है। रिंकारा वालवल्लरी, जो आ, जो भक्त जब है ना प्यार से माँ को पुष्प चढ़ाता है ना, तो पुष्प आ, उन पुष्पों पुष्पों के बीच में एक रिंकार रूपी एक वल्लरी, एक लता है, वो कौन है? वो माँ है। रिंकार पंजर सुखी, कि ये जो रिंकार जो हृदय, ठीक है, अब रिंकार इतना करो कि सब कुछ रिंकार ही हो गया है, तो रिंकार रूपी जो हृदय है ना वो एक पिंजड़े के समान है, और उस रिंकार रूपी पिंजड़े में माँ बड़े खुशी से तोता सुखी बन करके रह जाती है, देखती रहती है तुम क्या कर रहे हो। तो भक्त ऐसे तो माँ को पकड़ना बड़ा कठिन है, लेकिन भक्त को प्यार, भक्त जो है ना अपनी भक्ति से भक्ति से पकड़ सकता है। पहले कहा था यहाँ पर भक्ति लब्धा है कि भक्ति से सुगमता से उनको पकड़ सकते हैं और पकड़ करके हृदय रूपी पिंजड़े में उनको बांध सकते हैं, उनको अपने आंगन में, उनके उनको अपने उद्यान में हम उनके साथ खेल सकते हैं। वो सारी लीलाएं हमारे साथ करती हैं। तो ऐसी जो है हृदय के रिंग से हृदय, रिम से हृदय, हृदय के जो पिंजड़े में जो शुकी बन करके हमारे साथ लीला करती हैं, हमारी आत्मा के साथ लीला करती हैं, ऐसी माँ को नमस्कार है।
रिंका रिंकारांगण दीपिका, आहा, रिंकार रूपी इस मन के अंदर, इस हृदय के अंदर ये आंगन के जैसे है। उस आंगन के अंदर जो दीपक चमक रहा है, जो ज्ञान का, वो ज्ञान स्वरूपिणी, वो प्रेम स्वरूपिणी, वो दीपिका के रूप में जो माँ है, तो इस रिंकार रूपी आंगन के रूप के अंदर एक दीपिका है, उसके अंदर वो दीपिका जो है वो हमारी माँ है। अब श्लोक नंबर बयालीस। रिंकार कंदरा सिंगी रिंकाराम्बोज भृंगिका रिंकार सुमनो माधवी रिंकार तरुमंजरी। रिंकार कंदरा सिंगरी सिंघी की एक सिंघनी है माँ, कहाँ की? रिंकार रूपी एक गुफा है। कहाँ है वो गुफा? हमारे हृदय के अंदर। ये हृदय के अंदर, मन के अंदर सब है, जंगल है, गुफा है, सब है, सब। तो हमने तो उनको अपने अंदर ही बसा के रखा है, तो अलग अलग रूप में आके हमसे खेलती रहती हैं। तो क्या क्या रूप ये दिया गया? रिंकार कंदरी कंदरा सिंघी, अरे हमारे हृदय रूपी कंदरा के अंदर री से हृदय, तो हमारे हृदय रूपी कंदरा के अंदर जो सिंगड़ी बन करके गरजती रहती है हमारे ऊपर, जब कभी हम कभी हम गलत करें ना तो बराबर देती है हमको डांट करके, तो ऐसी सिंगड़ी, आहा, उनको नमस्कार है। रिंकाराम्बोज भृंगिका, एक रिंकार नाम का कमल खिला है और उसके अंदर जो भृंगी बन करके आती है, तो हमारे हृदय का रिंका रूपी कमल, उसके अंदर माँ आकर के उसका रस ले रही है, भृंगी बन बन के हमारे हमारा प्रेम रस ले रही है। तो ऐसी जो माँ है, रिंकार सुमनो माधवी, रिंकार तरुमंजरी, रिंकार सुमनो माधवी, कि रिंकार नाम का एक फूल खिला है और उस फूल का जो मधु है, हमारा हृदय, हमारा हृदय भर गया है मधु से, प्रेम रस से, मीठा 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 रस। तो वो जो मीठा रस है ना, रस की जो मिठास है, तो री से हृदय, हृदय के अंदर उस रीमकार का एक फूल खिला और उस फूल के अंदर रस जो भरा है ना, वो रस जो है ना मधु, वो यही है। और भृंगी जो है मधु लेने के लिए, वो भी वही है। अब और एक रिंकार तरुमंजरी की आ, एक रिंकार नाम का तरु, एक रिंकार नाम का वृक्ष है और उसके अंदर खूब ढेर सारी मंजरियां निकली हैं, फूल। वो कौन है? वो माँ ही है। तो ऐसी माँ जो हिंकार इतने सारे रूप में खिली हुई है ऐसे। तो अब आगे से जब आप देखोगे ना, एक तो ये हो गया कि जब हम ध्यान करते तो हृदय के अंदर री से हृदय, सिंपल री से हृदय, री से हृदय, उस हृदय के अंदर रीमकार और रीमकार के अंदर ये सारे, एक तो ये। दूसरा क्या होता है, ये तो आंखें बंद करके ध्यान करने जैसे, लेकिन जब आंखें खोलोगे तो तो आपने कहीं मंजरी देखी, तुलसी की मंजरी देखी तो मेरी माँ है, कहीं भंवरे देखे फूलों के पीछे तो वो फूल भी मेरी माँ है, फूल के अंदर का मधु भी मेरी माँ है और ये भंवरे भी मेरी माँ है। कहीं आपने शेर देखा तो मेरी माँ है।
रिंकार रूपी सिंघणी, रिंका, आपने चांद को देखा तो उसकी चांदनी, रिंकार रूपी चांदनी। सूरज को देखा उसकी रोशनी, रिंकार रूपी रोशनी। जल में कमल खिलते देखे तो रिंकार रूपी जल, रिंकार रूपी कमल। ऐसे देखना है। जो भी जहीं भी अच्छा फूल देखे तो खूब ढेर सारे, रिंकार रूपी फूल, रिंकार रूपी सब कुछ रिंकार। सृष्टि से पहले भी रिंकार, सृष्टि में भी रिंकार, सृष्टि के बाद भी रिंकार, जो भी जहां भी देखा, सौंदर्य देखा, सब कुछ देखा, सब कुछ क्या रीम। तो ऐसी जो माँ है, जो रीम स्वरूपिणी, लज्जा बीज माया बीज स्वरूपिणी, इनको नमस्कार है। तो अब हम लोग यहीं पर रोकते हैं बयालीस श्लोक पर। अगले वीडियो में तिरालीस से शुरू करेंगे, फिर से अक्षर आने वाला है स, तो स से जो बाकी के जो अर्थ हैं वो हम लोग अगले वीडियो में सुनते हैं। माँ ह्रीमकार रूपी माँ आपके हृदय में ह्रीमकार रूप होकर के हमेशा बसी रहे, ऐसी ह्रीमकार रूपिणी को नमस्कार करते हैं। जय माँ, राधे राधे।